दूर संचार मंत्री रविशंकर प्रसाद ने दहरादून जॉली ग्रांट एरपोर्ट पहुचकर वाइफाई सेवा का लोकारपन किया वाइफाई की इस फ्री सेवा की शुरू हो जाने से यात्यों को एंटरनेट के इस्तमाल में होने वाले परिश्वानी का सामना अब नहीं करना पड़ेगा बीसनल के पास इस वक्त सबसे बड़ा होट स्पॉर्ट वाइफाई नेटवक का है जिसके तहत वरतमान में पूरे देश में 30,000 वाइफाई और होट स्पॉर्ट कारे रथ हैं जिसे और भी बढ़ाने के प्रयास जो हैं वो किये जा रहे हैं बीसनल की इस सेवा के शुरू हो जाने से दूर संचार मंत्री रविशंकर प्रसाद ने इसकी तारीफ की है आज से बीसनल फाइबर टुदा होम एफटी टी एच की सुविधा उपलब्द रहेगी जितने भी हमारे टिकेट काउंटर हैं टैक्सी काउंटर हैं उन सबको बड़ा परेशानी होती थी क्योंकि इंटरनेट सेवा उतनी अच्छी कारें नहीं करती थी कॉपर के पेर पे वो कहीं दूर के एक्षेंज से कार रहत थे वरतमान अभी तक बट आज के बाद एफटी टीएच में 100 Mbps तक की स्पीड के साथ में इनके इंटरनेट दोड़ेगा कि देहरादून अब देश का एक प्रमुक्त प्रेटन अस्थल बन रहा है मुझे एरपोल डिरेक्टर ने बताया कि 23 अधिक फ्लाइट साके हैं बहुत सुंदर बरफ पड़ी है बहुत ही प्यारा प्रदेश है तो यहां पर आने वाले सारे यात्रीयों को यहां जो दुका बने हैं सिस्टम हैं बुकिंग हैं इन सबों को अच्छे स्पीड के इंटरनेट अवेलेबल हो इसलिए आज यहां पर वाइफा का कारिक्रम और एपिजियों का हुआ है